भारी बहुमत के साथ प्रधानमंत्री का कुर्सी पर बैठाया गया एक नेता जब अपने आप को सुप्रीम लीडर मानने लगे तो मानो दुर्घटना घटने वाली है। उसके ऊपर एक ऐसा देश जहाँ के लोग इस सुप्रीम लीडर की भक्ति में, सुप्रीम लीडर जो कहे उसको सच, उनके खिलाफ जो कुछ भी बोला जाए वो झूठ समझने लगे, या फिर जिस देश की मीडिया खबर छोड़कर चाटुकारिता पे उतर आए, प्रोटेस्ट करने वाले देश के लिए खतरा मान लिया जाए, उन्हें डिटेन कर लिया जाए, सुप्रीम कोर्ट उनकी पिटिशन सुनने से इनकार कर दे, ऐसे देश में democracy की मौत होनी तय है। और साथ ही साथ ऐसे देश में रहने वाले हर एक इंसान को इसका अंजाम भी भुगतना पड़ता है, चाहे वो एंटी नेशनल अर्बन नक्सल हो या अल्ट्रा नेशनलिस्ट अंधभक्त हो। नहीं, आ, मैं नाजी जर्मनी की बात नहीं कर रहा हूँ। This is closer to home. हम अपने देश की बात कर रहे हैं, हम india की ही बात कर रहे हैं। The deshbhakt के आज के इस स्पेशल एपिसोड में हम आपको बताएँगे एक ऐसे india के बारे में जहाँ लोगों को उनके fundamental rights नहीं मिले, वो छिन गए, उन्हें बिना कारण बताए उनको जेल में डाल दिया गया, गरीबों को सरकार की लगातार बदलती स्कीमों की वजह से बहुत सारी परेशानी हुई और सुप्रीम कोर्ट समेत सभी बड़े इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशन सरकार के अनुसार ही काम करने लगे। और यह सब होने के बावजूद, साफ दिखने के बावजूद लोगों की मन की घंटी बजी बहुत देर बाद।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
1971 में Indira Gandhi 352 सीट्स की पूर्ण बहुमत के साथ एक बार फिर प्रधान सेवक बनी। जनता को भी उन पर पूरा भरोसा था। अरे फिर साथ ही में बांग्लादेश में घर के में घुस के पाकिस्तानियों को वहाँ से बाहर निकाला। भाई Indira Gandhi ने अपने राष्ट्रवादी होने का सबूत देश के सामने पहले ही रख दिया था और पूरा देश उन्हें एक ऐसे दमदार पीएम के रूप में देखता था जो india को फिर से विश्वगुरु बनाएगा। उस समय का नारा India is Indira, Indira is India. माने Indira Gandhi पर सवाल उठाओगे तो देश पे सवाल उठाओगे। हम्म, बस इसी घमंड में आकर Indira Gandhi अपने मर्जी से देश चलाने लगी। लेकिन democracy और घमंड का वही रिलेशनशिप होता है जो टैलेंट और नेपोटिज्म का होता है, माने अंत में किसी का फायदा नहीं होता है। 1973 के ऑयल शॉक के बाद बढ़ती महँगाई, बेरोजगारी और किसानों की बुरी हालत देखने के बाद देश के लोगों में Indira Gandhi के प्रति नाराजगी पेट्रोल प्राइसेस की तरह बढ़ती चली गई। गुजरात में कुछ टुकड़े टुकड़े गैंग वाले स्टूडेंट्स और अर्बन नक्सल मिडिल क्लास लोगों ने छेड़ी एक नई मूवमेंट उनके खिलाफ, नव निर्माण मूवमेंट शुरू किया। एक मैसिव मूवमेंट था और काफी हद तक इसमें डिस्ट्रक्शन भी हुआ है पब्लिक प्रॉपर्टी का। इस आंदोलन में बहुत सारे लोगों का पॉलिटिकल करियर भी शुरू होता है उस समय, जैसे कि नरेंद्र modi, जो इस आंदोलन के बाद लोक संघर्ष समिति गुजरात के जनरल सेक्रेटरी भी बने। लेकिन सरकार और उनके सपोर्टर्स का तो मानना था कि ये स्टूडेंट्स कॉलेज पढ़ने जाते हैं या सरकार पर सवाल उठाने जाते हैं, एंटी नेशनल कहीं के। लेकिन modi जी जैसे रेवोल्यूशनरी प्रोटेस्टर्स पीछे नहीं हटे।
उधर बिहार छात्र संघर्ष समिति से भी जयप्रकाश नारायण की लीडरशिप में संपूर्ण क्रांति का ऐलान कर दिया गया। इस सब के साथ देश भर के ट्रेड यूनियंस, खासकर की रेलवे यूनियन भी हड़ताल पर चल रही थी। यह सब opposition तो चल ही रहा था Indira Gandhi का। 12 जून 1975 को आया इलाहाबाद हाई कोर्ट का वो फैसला जिसके बाद Indira Gandhi को उनकी कुर्सी से हटने का अंदेशा एकदम सेट हो गया। हुआ यूँ, एक मिनट, एक मिनट, मैं, मैं आपको ये सब क्यों बता रहा हूँ? अरे Emergency के दौरान कोर्ट ने क्या किया क्या नहीं किया, उस सब की डिटेल विश्लेषण हम आपको इस एपिसोड में तो बता ही चुके हैं, तो उसको जाके जरा चेकआउट करिएगा। मोटा मोटा हुआ यूँ कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने Indira Gandhi को रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट के तहत इलेक्शन में पीएम ऑफिस के एम्प्लॉय का इस्तेमाल करने के लिए दोषी ठहराया और उन्हें 6 साल के लिए इलेक्शन में खड़े होने से डीबार कर दिया। अरे भाई लगाना जोर का झटका। आ, भाई ऐसा बताओ, आखिरी बार ऐसा कब हुआ है कि किसी हाई कोर्ट में इतनी हिम्मत, इतनी जुर्रत हुई हो कि सुप्रीम लीडर से पंगा ले, वो भी डायरेक्ट। यहाँ रेप अक्यूज छोटे मोटे नेता तो ऐसे ही निकल जाते हैं और यहाँ बात हो रही है प्रधानमंत्री की। Indira Gandhi को लगा दूसरा झटका जब सुप्रीम कोर्ट ने भी इस ऑर्डर को पार्शियली स्टे किया, पूरी तरीके से खारिज नहीं किया, और Indira Gandhi को पार्लियामेंट में वोट करने से रोक दिया। बस वो तो ब्रेकिंग पॉइंट आ गया। तब Indira Gandhi ने प्रेसिडेंट से बात की और रातों ही रात स्टेट ऑफ Emergency के हवाला देते हुए देश भर में लॉकडाउन कर डाला। प्रेसिडेंट फखरुद्दीन अली अहमद ने Indira Gandhi की बात मानी और संविधान के आर्टिकल 352(1 की मदद से Emergency लागू कर दी। इस आर्टिकल के अनुसार यदि प्रेसिडेंट को लगता है कि देश में कुछ हिस्सों में इंटरनल डिस्टर्बेंस होने का खतरा है तो देश में Emergency घोषित कर सकते हैं। 26 जून Indira Gandhi ने ठीक 8 बजे, अ, याद रखिएगा सुबह 8 बजे की बात हो रही है यहाँ, ऑल इंडिया रेडियो पर देशवासियों को संबोधित किया और अपनी मन की बात उनके सामने रखी। Emergency के पीछे का मकसद भी लोगों को समझाया। देखिए इन शॉर्ट बोले तो india की democracy और नेशनल सिक्योरिटी बचाने की बात थी। अरे वो इसी टुकड़े टुकड़े गैंग से अ, गरीबों को चैन की नींद दिलाने की बात की गई। माने हैशटैग गरीबी हटाओ तो सारे जुमलों का बाप था। और विदेशी ताकतें थी जो देश के टुकड़े टुकड़े करना चाहती थी, उनसे देश को बचाना था। उन्होंने लोगों को कहा कि देखिए Emergency बस कुछ ही दिनों की बात है, फिर सब ठीक हो जाएगा। ये कुछ ही दिन 21 महीने कब बदल गए ये याद नहीं, और लोगों को कब इस तरीके की वर्चुअल democracy की आदत हो गई पता ही नहीं चला। इन 21 महीनों को democracy का सबसे शर्मनाक समय माना जाता है, क्योंकि वहाँ हमारी सारी राइट्स कॉम्प्रोमाइज हुई थी। क्योंकि Emergency के पीछे सरकार सिर्फ अपने आप को नहीं बचा रही थी, बल्कि एक और ऐसा एजेंडा और ऐसा काम को अंजाम देने की कोशिश कर रही थी जो एक आम democracy में करना आसान नहीं होता। वो काम क्या था अभी आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले यह तो जान ले कि लोगों का क्या रिएक्शन था जब इतना बड़ा कदम लिया गया। Emergency का नाम सुनते ही ऐसा दुख सा छा जाता है जैसे एक टीवी पे किसी ने बागवान चला दिया हो। लेकिन देश में Emergency लागू होने से ऐसा नहीं था कि हर कोई नाराज था। कई लोगों ने अपना सपोर्ट भी दिखाया, जैसे congress आर के लगभग सभी नेता या फिर सीपीआई पार्टी। देश भर में Indira Gandhi के भक्त तो Emergency खुशियां मना रहे थे जी। कोई सवाल करे तो वही घिसा पिटा जवाब कि Indira Gandhi ने किया होगा, कुछ सोच समझ के किया होगा। भक्तों का मानना था कि Indira Gandhi के Emergency की वजह से देश भर में अराजकता कम हो जाएगी, ट्रेनें टाइम पर चलने लगेंगी, स्टूडेंट्स कॉलेज में पढ़ने लगेंगे, सरकारी दफ्तरों में काम होने लगेगा, साफ सफाई भी ठीक ठाक होने लगेगी, कोई प्रोटेस्ट नहीं है, कोई रैली नहीं है, सड़कें साफ हैं, सब चंगा सी देश में। खैर, Emergency के समय कुछ ऐसे भी बुद्धिजीवी थे जो सरकार की नीतियों के खिलाफ बोलने या लिखने का साहस करते थे, जैसे सलमान रुश्दी, वी एस नायपॉल ने अपनी किताबों के जरिए और Emergency का प्रोटेस्ट किया, जहां ऐसे पिक्चर भी बनी। किस्सा कुर्सी का, नसबंदी, आंधी जैसे फिल्मों ने भी Emergency और Indira Gandhi के अथॉरिटेरियन राज पर कटाक्ष दे मारा। आपको क्या लगता है, Indira Gandhi ने यह सब देखकर फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का सम्मान किया?
कमाल करते हो पांडे जी।
इन किताबों और फिल्मों के साथ वही हुआ जो गुजरात में चाइनीज टीवी के साथ हुआ था। इनफैक्ट किस्सा कुर्सी का जैसे दमदार सटायर मूवी के तो सारे प्रिंट्स ही जला दिए sanjay gandhi ने। लेकिन इस फिल्म से जुड़े कई मजेदार फैक्ट्स, स्टैट्स एंड फिगर्स आपको मिलेंगे इस एपिसोड में, जो हमने आपके लिए बहुत ही पेनस्टेकिंगली बनाया था, जरूर देखिएगा। आज के बॉलीवुड में ऐसा पिक्चर देख पाना आप सोच भी नहीं सकते हो। अभी बॉलीवुड सेल्फी खिंचाने में बिजी है, लेकिन ऐसे कुछ राइटर्स भी थे जो Emergency के सपोर्ट में भी खड़े हुए, जिंदगी के साथ भी, जिंदगी के बाद भी, है, वो भी विदाउट टर्म्स एंड कंडीशंस। 40 जाने माने लेखक और कवियों ने लेटर भी लिखा और अपना सपोर्ट बयां किया, जिनमें से एक थे कवि डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन, जिन्होंने एंटी नेशनल गतिविधियों को रोकने के लिए Indira Gandhi के Emergency के फैसले को सराहा भी। वाह वाह, व्हाट अ मास्टर स्ट्रोक। लेकिन, लेकिन क्या Emergency के दौरान विरोध खत्म हो गया था? नहीं, ऐसे मुश्किल समय में भी ऐसे कुछ लोग थे जिन्होंने सरकार से अपना हक मांगा। उन्होंने जुर्रत की सरकार के खिलाफ बोलने के लिए और सरकार ने भी उनको उनका हक दिया। <laughs> मजाक कर रहा हूं, मजाक कर रहा हूं। अरे भाई, इन सभी एंटी नेशनल्स को जिन्होंने सवाल पूछा उनको जेल में परोस दिया गया, बिना बेल के महीनों में जेल में रखा गया, कोर्ट ने भी उनका पिटीशन नहीं सुना। ऐसे एंटी नेशनल ग्रुप्स के नेता थे जयप्रकाश नारायण, जिन्होंने प्रधानमंत्री के इस्तीफे की मांग की, डिमांड की और देश भर के स्टूडेंट्स को जोड़ा भी। इसी जेपी आंदोलन में स्टूडेंट लीडर बनकर सामने आए अरुण जेटली, जिनके कारनामे हमने आपको इस एपिसोड में बताया है। ये एपिसोड देखिएगा और स्टूडेंट प्रोटेस्ट की हिस्ट्री को भी समझिएगा। यही नहीं, अरुण जेटली ने Indira Gandhi को हिटलर से भी कंपेयर किया था। अब Indira Gandhi के पास उस समय ट्रोल आर्मी नहीं था, नहीं तो जेटली जी को उसी समय फ्लैट कर देते। इसके अलावा भी opposition के कई और नेता थे, राम नारायण, अटल बिहारी वाजपेयी, एल के आडवाणी और Emergency के आइकॉन बने जॉर्ज फर्नांडिस को भी डिटेन कर लिया गया। RSS और जमात इस्लामी जैसे ऑर्गेनाइजेशंस को बैन भी कर दिया गया। opposition को जेल भेजना, प्रोटेस्टर्स को डिटेन करना, fundamental rights की कमर तोड़ना और सुप्रीम कोर्ट तो खैर Indira Gandhi के इंफ्लुएंस में पहले से ही चल रही थी। वाह, इसे कहते हैं मास्टर स्ट्रोक।
वैसे तो इस दौरान सुप्रीम कोर्ट ने हमें बहुत निराश किया, लेकिन वहाँ भी एक जस्टिस एच आर खन्ना थे जिन्होंने dissent और democracy के रिश्ते को जोड़ के रखा। इसके अलावा democracy के चौथे पिलर प्रेस पर भी Indira Gandhi के सेंसरशिप के तीर चल रहे थे। जिस रात Emergency का डिसीजन लिया गया उस रात को Indira Gandhi ने सभी न्यूज़पेपर ऑफिसेस की बिजली के तार काट दिए। न रहेगी बिजली, न छपेगा newspaper. Surgical strike on the press. इसके बाद मीडिया को कुछ भी छापने से पहले सरकार से बाकायदा परमिशन लेनी पड़ती थी। कई बीएनडी में, मेरा मतलब है बुजदिल और डरे हुए मीडिया हाउसेस आसानी से झुक गए, या फिर आडवाणी जी की बात माने उनकी भाषा में रेंगने लगे। कुछ मीडिया हाउसेस जैसे इंडियन एक्सप्रेस और द स्टेट्समैन हार नहीं माने और वो सरकार के खिलाफ विरोध दिखाते रहे, सच लिखते गए। इसके लिए इंडियन एक्सप्रेस जैसे फॉर एग्जांपल उन्होंने अपनी एडिटोरियल की जगह सिर्फ खाली पन्ना छापा। टाइम्स ऑफ india ने democracy के लिए शोक संदेश लिखा और इसी समय इंडिया टुडे जैसी मैगजीन सामने उभर कर आई। लेकिन प्रेस और मीडिया पर से लोगों का विश्वास तब जब उठाना सालों बाद भी वापस नहीं आया। शायद इसीलिए लोग और खुद मीडिया चैनल्स आजकल व्हाट्सएप पर ज्यादा भरोसा करती हैं, अपने आप से भी। आज Emergency के 45 साल पूरे हो चुके हैं, लेकिन शायद 70 सालों की गलतियों के चलते congress की यह सबसे जो बड़ी गलती है वो छुप जाती है। बात यह है कि हमारी जनता भी है ना, बड़ी भोली जनता है। जब तक सरकार राष्ट्रवाद, सियाचिन में जवान, विश्वगुरु जैसे मुंगेरी लाल के सपने दिखाती रहती है, तब तक सब चंगा सी है। लेकिन जब बात खुद पर आती है ना, तब लोगों को याद आता है, अरे वाह, democracy में तो सवाल उठाना बहुत जरूरी है। उस समय भी Emergency पर लोगों ने कोई खासा सवाल नहीं उठाया, सिवाय opposition, टुकड़े टुकड़े गैंग, स्टूडेंट लीडर्स, अर्बन नक्सल वगैरह वगैरह। लेकिन Emergency का इस्तेमाल करके sanjay gandhi ने अपने नसबंदी कार्यक्रम आगे बढ़ाते रहे। फैमिली प्लानिंग को चलाने के नाम पर लोगों को जबरन पकड़कर उनको स्टेरलाइज कर दिया गया और इसके चलते 6.2 मिलियन लोगों की नसबंदी या वैसेक्टोमी का ऑपरेशन किया गया। नाजी जर्मनी में हुए ऑपरेशन से 15 गुना ज्यादा, करीबन 2000 लोगों की जानें गई इस अनप्लान्ड और बुरी तरीके से इंप्लीमेंट किए गए प्रोग्राम के वजह से। लेकिन हम इसको एक मामूली नंबर समझकर ऐसे ही ब्रश ऑफ कर देते हैं। वो कहते हैं ना,
Don't get into those maths.
देखिए Emergency लगाने से पहले नारा था गरीबी हटाओ, Emergency के दौरान बन गया गरीब हटाओ। और डेढ़ साल बाद लोगों को समझ में आया कि यार उनका तो सच में कटने वाला है। तब जाके Emergency के खिलाफ आवाज थोड़ी बहुत निकली। लेकिन यह बात भी सच है कि Indira Gandhi ने अपनी मर्जी से Emergency हटाई थी और जनवरी 1977 में इलेक्शंस करवाने का फैसला लिया। उन पर ऐसा कोई फोर्स नहीं था, कोई प्रोटेस्ट नहीं था, कोई इंटरनेशनल प्रेशर नहीं था। तो ऐसा किया क्यों Indira Gandhi ने? ये उनके प्रिय बेटे sanjay gandhi को भी नहीं पता है। कुलदीप नैयर के किताब में sanjay gandhi को कोट किया गया है, जहाँ sanjay gandhi कहते हैं कि उनको लगता था कि Emergency लागू होने के बाद 30-40 साल तक तो इलेक्शंस नहीं होंगे।
यह होता Indira Gandhi का <laughs> असली मास्टर स्ट्रोक, democracy का टोटल खात्मा। लेकिन कहा जाता है कि भक्तों की बातों में आकर Indira Gandhi को लगा कि लोग उनसे बहुत खुश हैं और अगर वो इलेक्शन अनाउंस कर देंगी तो वो डेमोक्रेटिकली पावर में वापस आ जाएँगी। अब उस समय आईटी सेल और बीएनडी एंकर्स तो थे नहीं जो लोगों को रोज ब्रेन वॉश करते हैं। तो इलेक्शंस हुए, फिर Indira Gandhi की जैसे हार हुई और जो मार खानी पड़ी उनको, उस पर कभी एक और एपिसोड बना दिया जाएगा। आज Emergency की 45th सालगिरह को सेलिब्रेट करने के लिए नहीं, बल्कि आपको Emergency और नसबंदी का दर्द से आगाह कराने के लिए देशभक्त की टीम ने यह एपिसोड बनाया है, ताकि अगर आप भूल गए हो तो यह याद आ जाए कि जरूरत पड़ने पर लोकतांत्रिक नेता को भी कभी-कभी लोकतंत्र की ताकत याद दिलानी पड़ती है, तभी democracy बैलेंस में रहती है। आशा करते हैं यह एपिसोड आपको पसंद आया। जय हिंद। हमारी जो देशभक्त कम्युनिटी है वहाँ से हमें काफी रिक्वेस्ट मिलते रहते हैं कि कौन से एपिसोड पे काम किया जाए, और ये शायद सबसे ज्यादा रिक्वेस्टेड एपिसोड था कि एक बार हमें Emergency का रिफ्रेशर कोर्स चाहिए, ये समझने के लिए कि democracy को कितनी आसानी से तोड़ा जा सकता है और लोगों को कैसे गुमराह किया जा सकता है। तो आशा करते हैं कि आप ये Emergency का एपिसोड देखें, थोड़ा सरप्राइज्ड हो जाएँ, कुछ नए फैक्ट्स अगर आपको याद आए तो अच्छी बात है। Of course to another generation जो Emergency जिन्होंने देखा नहीं है उनको यह जानना बहुत जरूरी है कि democracy होती बहुत फ्रेजाइल है, और अगर हम सवाल ना पूछे और अगर हम अपने लीडर्स को चेक में ना रखें तो कितनी आसानी से democracy को तोड़ा जा सकता है। आशा करते हैं ये एपिसोड आपको अच्छा लगा हो। अगर नहीं भी अच्छा लगा हो तो नीचे कमेंट सेक्शन खुला है, जरा भड़ास निकालिए। अरे हम तो उसी के लिए हैं, भड़ास निकालिए, कोई टेंशन नहीं है। अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा, जरूर लाइक करिएगा। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर आपको देशभक्त का काम अच्छा लगता है तो ज्वाइन बटन दबाइए या patreon dot com slash the deshbhakt पे जाकर मेंबर बनिए। आ, हमारी पूरी कम्युनिटी जो बनी हुई है अभी डिस्कॉर्ड सर्वर पे, उसको एक्सेस कर सकते हैं, एक्सक्लूसिव कंटेंट, पॉडकास्ट, इंटरव्यूज भी एक्सेस कर सकते हैं। That is only for members. So see you there on the Deshbhakt Discord server.